हेलो एब्रीबन वेलकम टो एस परेंट से पो और आरवी पीओ और आरवी क्लोड प्रेलियुम्स के लिए इस्पेशली जो वीडियो इस चैनल पर आ रहे हैं उन में से यह जो वीडियो है इसमें हम अंसर्टेन परसंस एक लाइन में जो बैठते हैं ऐसे सिटिंग अरेजमें करने तफ नहीं आएगा क्योंकि यह प्रीका पेपर होने वाला है और आप टाइम के भी कंपैरिजन में देखिए तो आपको लगभख साड़े बाइस मिनट में चालेस क्वेशन करने हैं तो लेवल उसी हिसाब से दिया जाएगा इस वीडियो में हम दस क्वेशन को डिसक् सही नहीं है सेटिंग अर्रेजमेंट के मादने में तो आपको और प्रैक्टिस की ज़रूरत है आपको याद है कि आपको पैपर की साथ रैडी रहना है हर क्वेशन को पहले खुछ से ट्राइब करने उसके बाद आपको उसका सॉलेशन देखना है यह हमारा पहला पहला प्रैपल बिट्मीन सी एंट जैसे कि हमेशा आपसे कहते कि दो पॉस्बिल्टी अक्सर बंती है प्री में जैसे कि कह रहे है कि सी किसी एक किनारे पर बैठा है तो वह किनारा बाया किनारा भी हो सकता है वह सकता है कि सी आपका लेट इंड पे बैठा हो या फिर यह जरूरी और अगर C right में है तो जो B है वो आपका C के left में बैठेगा दो लोगी गातिंग टेर There are as many people to the right of G as there to the left of G जितने लोग G के दाईं तरफ है उतने लोग G के बाईं तरफ है मतलब इस पंक्ते में बीचो बीच G बैठेगा क्योंकि अभी पंग्टी में कितने लोग हैं मैं यहीं नहीं पता तो यह चीज हम लिखेंगे कि जितने लोग G के राइट में उतने लोग G के लेफ्ट में है F is third to the left of B और B जो है sit fourth from one of the extreme end of the room F जो है वो B के बाइं तरब तीसरा है और जो B है वो किसी एक किनारे से कौन से नंबर पर आएगा चौथे नंबर पर आएगा आप यह देखिए first वाली situation देखिए क्या आप B के left में third number पर F को बैठा पाओगे नहीं बैठा पाओगे क्यों उस जगह पर कौन बैठा है सी लेकिन इसमें आप बना लोगे वी के left में third पर आपने सी को बैठा है तो बैठेगा तो एजो है वो एक किनारे पर बैठता है एक किनारे पर और और बी के बीच में कितने क्योंकि आपने एक को एकड़म left corner पर बैठाया होगा तो एक राइट में एक दो तीन चार पांच लोग की बाद कौन आ जाएगा यहां पर बैठेगा है ना इधर भी दो लोग इधर भी दो लोग और बीच ओ बीच कौन आ जाएगा यह सब अभी में कह покOPन नाम मिला नहीं है हमें दो लोग बैठ फांगे में अगे लग e4 बीच में उतनी लोग f 코로 दी की बीच में मैं आपको बताया था अगर इस तरह की situation दे और जो information आपको दे रहे हैं दोनों में किसी एक का नाम common हो जाए जैसे कि आप से कहा जितने लोग F और D के बीच में हैं उतने ही लोग F और C के बीच में तो किसका नाम common हो गया F का मतलब F बीचो बीच रहेगा उसके एक तरफ C रहेगा तो दूसरी तरफ D रहेगा F हमारे पास है F के राइस इप से ने कि कि बीच में पांच लोग बैटए हैं तो F के दाएं C हैं और बीच में पांच लोग और F के बाएं D को बैठाएंगे 5 को की ही gapping देंगे 224 और 255 और उ Say situation आपने बना ही रखी है कि डी के left में 5 लोग के बाद कौन आएगा एगा एक दो तील चार पाँच और उसके बाद कौन आ जाएगा ए और एक बीच में कौन होगा दो लोग होगे क्योंकि ए और डी के ठीक बीच में बैठा है और दी और जी के बीच में भी दो लोग करने तो बहुत इजी था तो बताई देड़ से दो मिनट के अंदर तो यह आपका बनके रेडी हो जाना चाहिए उससे जाधा का टाइम लगना नहीं चाहिए इस तरह की क्वेश्चन में अब आप इसका फाइनल अर्रेजमेंट क्लियर पिक्चर देख लीजे और मैच कर लीजे चलिए आगे देखतें अगला question देखते हैं अन अन्सर्टेन नूंबर और परसेंटिंग इन स्टेट राइन फेसिंग नॉर्स छी परसेंट बेट्वीन ए और बी की बीश में कितने लोग हैं तीन लोग हैं अब अगर ए और बीश में तीन लोग हैं हो सकता है आपका जो ए जा है टीचे टो में कितने रोगए कि तीलों के सी सेकंद त sociais ही सेट G 너 तरफ सेकंड नूंबर पर कौन सी तो की टाइन तरफ एक लोग की गापिंग के बाद सी होने साफ suivे के सब्केहरा यह कि अन्हि야 ज़्ड़े की सब्सक्राइब त में रस किसे लोग कि गापिंग करके आप किसे बैठाएंगे और दूसरी वाले सिच्वेशन में बिकी राइट में जगवागंल दूसरी ओर हτι में यह फिसट पहला को dispersed चार लोग होने चाहिए तो फर्स्ट कंडिशन तो रॉंग होगी सी के किनारे चार से जादा लोग है दूसरे में सी के किनारे लोगों को बैठा रहा है आप कितने लोगों को बैठाएंगे चार लोगों को ताकि सी आपका इस किनारे से कौन से नंबर पर आ जाए पांच में सब्सक्राइब किनारे पर है तो राइट पे भी हो सकता है अभी नहीं बैठाएंगे जितने लोग सी और एफ की बीच में उतने ही लोग एफ और दी की बीच में कौन कॉमन हुआ मतलब एफ बीच में रहेगा एक तरफ सी रहेगा और एक तरफ दी रहेगा आपके पास पिलार ये डी है और ये कौनicação सी मतलब कीकी वेच और उसके बाद एफ की बाद चाहराक चाहर बीच में भी होगे चार लोग F1 C के वीश्वन होगे जे सेट सेकंड टू लेफ्ट ऑफ जी जो आपका जे होगा वो जी के लेफ्ट में सेकंड होगा अभी जी और जी हमारे पास नहीं है इसको बात में बनाएंगे कि जो जी है? इमेडिate नेबर होगा किसका नेबर होगा? बी का अचा क्या बी की राइट में जी के लिए जगा खाली है? नहीं तो आप जी को कहां बैठ होगे? बी लेफ्ट में और जे आपका जी के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे मतलब जी के बाईं तरफ एक परसं गो छो आई किसी एक किनारे पर बैठना चाहिए था और डी और आई की बीच में पांच लोग है तो अब आई को हम राइट किनारे पर नहीं बैठा पाएंगे तो लेफ्ट में बैठाएंगे एक दो तीन चार पांच और उसके बाद की लाइन पर कौन आ जाएगा आई आ जाएगा जितने लोग डी और एच की बीच में उतने लोग एच और आई की बीच में बताई इसमें किसका नाम दो बार आ गया एच का मतलब एच बीचो बीच रहेगा एच के एक तरफ दी और एक तरफ आई तो देखिए आई और डी इनकी बीच में एच को बैठाना है कितने लोग बीच में पांच लोग दो की गैपिंग इधर करी दो की कि इधर करी और बीच और बीच किसे बैठा दीजे यह आपका बन के तैयार हो गया इसका जो क्वेशन है यह मुश्किल से आप पहले खुछ से जरूर ट्राइब करेगा टाइमर लगा कि आप क्वेशन लगाना शुन करते हैं निश्य संख्या में लोग बैठे हैं इस बार याद रखेगा सबके सब कहां देख रहे हैं साउथ देख रहे हैं क्यों से 6 प्रॉम राइट आप एक्स जहां भी बैठेगा क्योंकि अब आपका नीचे देख रहा है एसका राइट अभी धर होगा बीच में पांच लोग होंगे एक दो तीन चार पांच और उसके बाद कौन आ जाएगा क्यों तो क्यों एसके दाइन तरफ कौन से नंबर पर आ गया छटवे नंबर पर बीच में कितने लोग आ गये पांच लोग के लेफ्ट में प्रसेंट नंबर पर कौन आएगा टी फोर्थ नंबर पर पिच में तीन की गैंपिंग होगी और यहां पर कौन आजाएगा टी साउथ में देख रहे हैं तो लेफ राइट में फरक आएगा ध्यान दीजेगा अब यहीं से question दो भागों में बढ़ गया क्योंकि जो Q और P की दिश में 2 की gapping है तो P आपका Q के left में भी हो सकता है और P Q के right में भी हो सकता है तो एक condition और हम यहां बनाएंगे यहां Q था 1, 2, 3 3 की gapping के बाद T था T की 1 की gapping के बाद कौन था? Q और P की बीश में 2 लोगों को बैठाना है तो हमने एक बाद P को Q के left में रखा है इस बार हम P को Q के right में रखेंगे अब आगे देखेंगे हम 6 persons are sit between W and V अभी ना तो W है ना तो V हैं लिख लेते हैं W और V की बीश में कितने लोग है? 6 लोग R sit 4 to the left of S यह बन जाएगा ना S के left में 4 नमबर पे आ रहे है 4 नमबर पे आ रहे है तो बीश में कितने लोग होंगे? 3 लोग यहाँ पे भी S के left में 1, 2, 3 और उसके बाद कोन आजाएगा? U sit between S and T S और T की बीश में कौन बैठेगा? U तो यह जो एक जगा खाली है ना दोनों केसस में यहाँ पे कौन आ जाएगा? U आ जाएगा V sit second to the right of U U के right में U के right में second number पे कौन है? V इसमें देखे गलत हो जाएगा क्योंकि U के right में second number पे कौन आ जाएगा? P तो यह case गलत हो गया सेकेंड वाले को continue करिए पहला वाला wrong हो गया अब क्योंकि V आ गया है तो V और W के बीच में 6 लोग है तो left right में चेक करिए अगर आप left में चेक करेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 नहीं बन पाएगा क्योंकि V से 6 परसन के बार R बैट रहा है तो V के right में बैठाएए एक, दो, तीन, चार, पांच, 6 और यहां पे किसे बैठा दीचे डवली देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, और 6 V और W के बीच में कितने लोग होगे 6 लोग होगे डवली इस से टिंग थर्ड फॉर्म एनी ऑप दाइट अगर W किसी किनारे से तीसरा है तो दाइए किनारे से तो बना नहीं पाएंगे इनके केस में देखा जाएं तो अब दाइया जो है वो पाया होगे फिलाल W को इस किनारे से तीसरा बनाना है तो इधर दो लोग को बैठा दीचे आगे कहा रहा है कि S is 8 फ्रॉम दा लेफ्ट इंड ऑफ द रू जो एस है आपका वो बाएं किनारे से आठ हुआ है अब इसका लेफ्ट इधर हो गए क्योंकि सब साउथ देख रहे है और अगर एस आपका लेफ्ट से आठवे नंबर पे मतलब एसके लेफ्ट में साथ लोग होने चाहिए चार लोग ऑल्रेटी बैटे हैं तो आर के उधर कितने लोग और बैट जाएंगे तीन लोग तो इसे साब से पूरा कितने लोग हो गए रो में प्वेंटी लोग रो में आ रहे होंगे ये इसका क्लियर है आप इसको भी देख लीजे मैच कर लीजे एक से देड़ मिनट से जाधा का ये क्वेशन नहीं था ठीक है तो प्रैक्टिस एकदम जोरो शोरो से सुरू करिए अगला क्वेशन देखते हैं इस बार भी सबका फेस किदर है साउथ है सिस्टेंड वन ओफ द इंड ऑफ द रूफ सी किसी एक किनारे पे तो वही वाली कहानी शुरू सी बाहीं तरफ भी हो सकता है अभी देखो यह लोग साउथ देख रहे है तो यह राइट हो गया और यह लेफ्ट हो गया तो एक बार हमने सी को यह राइट छोर पे रखा है एक बार कहां रखेंगे लेफ्ट पे रखेंगे और याद रखेंगे कि इन लोग का जो फेस है वो साउथ में है आगे देखेगा As many person is standing between D and F D और F की बीच में जितने लोग है उतने ही लोग E और D की बीच में बताइए इसमें common कौन आया D मतलब D बीचों बीच रहेगा उसके एक तरफ E, एक तरफ F with same gaping फिलाल हमारे पास इन में से कोई नहीं है तो इसे side में information लिखके आगे की lines को पढ़ेंगे आगे की lines है 8% is standing between E and B ये जो E है ना E और B के बीच में कितने लोग रहेंगे 8 लोग रहेंगे केवल 1% कड़ा है किसके बीच में C और E की बीच में ये हम बना सकते हैं क्योंकि C के right में तो कोई जाएगा नहीं तो E आएगा C के left में 1% की gapping से इसमें C के left में कोई नहीं जाएगा तो C और E के बीच में 1% की gapping हम ये करते हैं अब आपको पते हैं ना E और B के बीच में कितने लोग ते 8 लोग ते E आ चुका है तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और किसे बैठा दीजे B को इसमें भी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और कौन आ जाएगा आपका B आ जाएगा अभी ये बन गया आगे की lines को देखते हैं B is third from one of the end B किसी एक किनारे से तीसरे number पे आना चाहिए अब B इस वाले में C की तरफ से तो तीसरा नहीं आएगा इस तरफ से तीसरा बनाना है तो इधर दो लोग बैठा दीजे और इसमें इधर से दो लोग बैठा दीजे तो B किसी एक किनारे से तीसरा दोनों cases में हो गया A is fifth to the right of D. D जहां भी बैठेगा D के दाईं तरफ तो अगर D नीचे देखेगा D के दाईं तरफ पांचवे नंबर पे A है तो बीच में कितने लोग होंगे? A चार लोग C और F के बीच में 6 से ज़ादा लोग होंगे C और F के बीच में 6 से ज़ादा लोग होंगे not more than 5% standing between B and A B और A की बीच में 5 से ज़ाधा लोग नहीं रहेंगी किसके बीच में B और A की बीच में अभी हमें क्या करना है यही सब cases रखके देखना है कौन से cases देखें E आपका आ गया है E और F के बीचों बीच किसे बैठाना है D को बैठाना है और आपको यह भी ध्यान देना है कि F और C की बीच में 6 से ज़ाधा लोग है अगर आप C से काउंट करिए क्योंकि आपका राइट इन लेफट इन डिसाइड हो चुक है एक्ट्रा सीट लगनी नहीं है अगर आप यहाँ से C से काउंट करिए तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 को बैठा सकते हो अराम से आप को बैठा लोगे लेकिन फिर आपको यह याद रखना है कि अगर आपने यहाँ पे दी को बैठा लिया तो D और A की बीच में कितने लोग है चार लोग है एक दो तीन चार इधर तो जगह नहीं है इधर एक दो तीन चार के बाद यहां पर आप किसे बैठाओगे A को बैठा होगे, A और B की बीच में 5 से जाधा लोग नहीं होने चाहिए, कोई इशू नहीं आएगा, क्योंकि 5 से जाधा नहीं, in fact, कोई नहीं आएगा A और B की बीच में, तो अगर हम ऐसा करते हैं, तो कोई फ्रॉब्लम आएगी, क्या, नहीं आएगी, अच्छा, अगर हम और कोई केस ले, मतलब C और F के बीच में 6 से जाधा लोग हो सकते हैं, हमने 7 लोग ही लिया, अगर हम 8 लोग बैठा है, अगर हम F को यहां बैठा है, तो E और F के बीच में कितने लोग हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब बीचों बीच हम D को बैठा ही नहीं पाएंगे, तो यहां पर A बैठाना पड़ेगा, वही सारी चीज है, फिर आप देखोगे कि A और B की बीच में 5 से जाधा लोग हो जाएंगे, गलत हो जाएगा, तो अभी तक फिलाल F की यह जगा सही बैठी है, अगर आपने यहां नहीं बैठा सकते, यहां तो अबिसली B बैठा है, अगर आप आपने F को यहां बैठाया, तो E और F की बीच में की गैपिंग आप देख लीजे, एक दो तीन की इधर करोगे, एक दो तीन, एक एक की और हो जाएगी, यहां पर कौन बैठ जाएगा, आपका D, चेक करना पड़ेगा इस क्वेशन में, तो एक दो तीन, चार, आपने यहा आपको पता है कि यह भी गलत जा रहा है, लास्ट जगह F के लिए यह बची चेक करने के लिए, अगर आपने F को यहां बैठाया, एक, दो, तीन, चार, और E से, एक, दो, तीन, चार, तब बीचो बीच बैठा नहीं पाँगे, क्योंकि बीच में टोटल नमबर आप परसन इवन में आएगा, एक ही जगह है कि आप यहां पे किसे बैठाये, F को बैठाये, ने, स्वारी, बीचो बीच किसे बैठा नहीं था, D को, एक सेके रुकिएगा, पहले हम इसे थोड़ा क्लीन करे, जो पॉस्बिल्टी चेक हम लोग कर रहे थे, रुकिए, इसको हम थोड़ ख्लेन बना दे रहा, यहां पे, यहां पे एक लाइन और पे, ठीक है, तो आप से बोला कि C और F के बीच में 6 से जाधा लोग होने ही होने चाहिए, तो आप 6 से जाधा मिनिमम की पॉस्बिल्टी पहले कितनी लो, 7 किलो, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 के बाद आपने यहां पे किसे बैठा दिया F को बैठा दिया, अब आपको देखना है कि E और F को बीचे-बीच कौन बैठाना है, D बैठाना है, अगर यह E है, यह F है और बीचों बीच बीच, D को बैठाना है तो यहां पे, आप किसे पूट करेंगे, ठीक है? SORRY अब देखेद A के और A के चार लोग है अगर आप Left में देखेंगे तो 1 2 3 4 के पाऊंगे C भीठ है वाँ पे इधर देखेंगे तो 1 2 3 4 ऐहां पे कौन बैट जाएगा A A और B के बीच में 5 से जाता लोग नहीं होने चाहिए पांच से कम तो हो सकता है ना तो पांच से जादा हुए भी नहीं यह सारी चीज़े बन गई लेकिन बोला है कि A is 5th to the right of D A जो है वो D के right में पांचवा ही है तो आपने जो बनाए उसमें जो है A आपका D के left में हो गया क्योंकि D के right में आप बैठाएंगे तो problem क्या आएगी B और A के बीच में जादा लोग हो जाएंगे पांच से तो यह wrong हो गया आपका ठीक है यह वाला case क्या हो गया wrong अगर आप second में इस चेश को चेक करें आपका C यहाँ पर है आप देखे C से आप F को देखे 1 2 3 4 5 6 कम से कम 7 आप लोगों को लेना पड़ेगा माल लिजे आपने F को यहां बैठाया ठीक है अब आपको ने F को यहां बैठा दिया F और E की बीचों भीच दी को बैठा रहे है एक दो एक दो यहां पर आप किसे बैठाओगे B को टी की राइट में एक दो तीन चार्ट चौते नंबर प की बीच में भी हो गया एक किनारे से तीसरी नंबर पे भी हो गया आपका दी के दाई तरफ एक दो तीन ओपे आपका फिफ्ट होना चाहिए तो यहं आएगा एक दो तीन चार पांस तब भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि बोला है कि 6 लोगों से जादर C और F की बीच में और A और B की बीच में 5 से जाधा लोग नहीं होने चाहिए, तो ये case आपका बनके तयार हो गया, और इसका जो clear image है वो आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है तो हम ये आपका clean कर देते हैं, आप अपने answer को इस clear image से भी match करा सकते हो, अगला question देखते हैं, A certain number of people are sitting in a linear row, all of them facing north direction, ठीक है, question आपका कह रहा है कि सारे के सारे कहां देख रहे हैं, north में देख रहे हैं, M is 8 to the left of J, माल लिजे यहाँ पे J बैठा है, J की left में 8 वे number पे M है, तो बीच में 7 लो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, इस बार सब लोग north में देख रहे हैं, N is 4 to the right of K, ये लिखन पड़ेगा न, क्योंकि K के right में 4 नंबर पे N है, तो बीच में कितने लोग तील हो, O is immediate left of P, O आपका तुरंथ लेफ्ट में है, किसके P, K, L sit exactly middle of K and J, K और J के एकदम बीच में, कौन बैठेगा, L बैठेगा, ठीक है, बीचो बीच L बैठेगा, उसके बाद P sit third from one of the extreme end of the room P जो है, वो किसी एक किनारे से कौन से नंबर पे आएगा, तीसरे नंबर पे आएगा, जितने लोग J और P के बीच में बैठे हैं, उतने ही लोग K और J के बीच में हैं, तो इसमें common कौन हुआ, J, मतलब J बीचो बीच होगा, J के एक तरफ K होगा, तो दूसरी तरफ कौन ह होगा, आपका P होगा, अब आप देखिए, आपने यहां पे लिखा था, कि आपका जो K हैं, और जो J है, उसके बीचो बीच कौन बैठेगा, L बैठेगा, ठीक है, यह information बाद में काम आएगी, और जो लाइन हैं, उसे भी अमनों लिख लेते हैं, केवल 10 लोग बैठे हैं, 8 लोग हो गए हैं, देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, दो लाइन और इधर लगेगी, और उससे ज़्यादा नहीं लगेगी, ठीक है, यह confirm है कि J के लेफ में, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 वे नमबर पे M हैं, फिर 2 seat और होगी, अब जो भी बैठेगा, वो J के राइट में आएगा, only 6 people are between N and O, N और O की बीच में किवल कितने लोग हैं, 6 लोग है, नमबर ओपीपल बीचों बीच रहेगा, एक तरफ M है, दूसरी तरफ Q रहेगा, यह आप बना सकते हो, अभी का अभी, क्यों? क्योंकि J की लेफ में M आपका 7 लोग की गैपिंग पे है, तो J की राइट में Q आपका 7 लोग की गैपिंग पे जाएगा, 1,2,3,4,5,6,7 और कौन आजाएगा उसके बाद Q आजाएगा, ठीक है? इसको हटा देते हैं, और आप 2 वाले में भी इसको बना लेजे, क्योंकि 2 वाले में भी, J के लेफ्ट में 7 लोग के बाद है, तो J की राइट में 1,2,3,4, 5,6,7 लोग के बाद कौन आजाएगा, क्यों आजाएगा, ठीक है? यह आगया, अच्छा, अब इसके बाद J और K के बीचों बीच कौन आना चाहिए? L आना चाहिए, यहाँ पे लिखा था, clear नहीं दिख रहा होगा, और जितने लोग K और J की बीच में हैं, उतने ही लोग J और P के बीच में है, तो फिर से एक बार J आपका बीच में आएगा, एक तरफ K रहेगा, और एक तरफ कौन रहेगा, पी रहेगा, जितने लोग आपके पास हैं, उनमें से आपको किसी का भी नाम जो है, वो common मिल रहा है, क्या हो गया, जे हो गया, बस आपको J का नाम बार बार common मिल रहा है, उसके अलावा के आपका J के ही जरिये आएगा, और के एक साथ आएगे, और पी एक साथ आएगे, इसका मतलब यह हो रहा है, कि आपको possibilities पूट करके देखने ही पड़ेंगी, जैसे कि उसने कहा, कि जितने लोग के और जे की बीच में, उतने ही लोग जे पी की बीच में है, मतलब के के एक तरफ जे के की रहेगा, और एक तरफ कौन आएगा, पी रहेगा, और आप जिस भी तरफ के को रखेंगे, के की बीचे बीच कौन बैठाना पड़ेगा, के और जे की बीच में, ल को बैठाना पड़ेगा, इसका मतलब यह हुआ कि जे और के की बीच में टोटल नंबर आप पर्सन जो है वो और में ही रहेगा तभी आप बीच हो बीच की सी को बैठा पाएंगे तो चली देखते हैं अगर यह हमारा जे अगर हम लेट में देखें maximum possibility भी लेके चल सकते हैं क्योंकि के को जहां भी बैठाएंगे के से पर्सन की गैपिंग पर एंग को भी बैठाना है फिर एंग से 6 पर्सन गैपिंग पर ओको भी बैठा रहे तो काफी लिंक बैठ जाएगा मान लीजे जे की लेफ्ट में एक दो तीन चार इदर और बीचों बीच आप किसे बैठाऊगे रहे क्योंगे क्यों बैठाऊट्व बैठाऊगे तो एक-दो-टीन चार-पांच-छे के बाद किसे बैठाओगे ओ जो है तुरंत लेफ्ट में था किसके मतलब पी जो है वो तुरंत राइट में किसके हो जाएगा ओके बन गया है इसको बनाने में कोई प्रॉब्लम होई नहीं लेकिन आप से चीज कहा था कि पी किसी किनारे से तीसरे नंबर पर आना चाहिए देखिए कहीं तो यह लाइन लिखी थे क्योंकि यह आपने लिखा हुआ है पी से फ्रॉम थर्ड फ्रॉम राइट आप दरों अब पी आपका राइट इंड से थर्ड पर आ रहा है क्या नहीं आ रहा है ना मतलब यह पॉस्बिल्टी क्या होगे आपकी रॉम पर तो यह जो आपने किया था इत्ते आप फड़ा दीजिए या इससे भी ज्यादा देखिए यह आपका एक सेकेंड पूरा हड़ गया कोई बात ही फिर से बना लेंगे इससे भी तरही एक अप्रोच आपका हो सकता है इससे भी इजी अप्रोच क्या होगा कि आपने यह किया कि आपका जे है जे के लेफ्ट में एक दो तीन चार आपने यहाँ पे जे को बैठाया ठीक है जे के लेफ्ट में एक दो तीन चार पांच शह साथ इसके बाद आपने किसे बैठाया M को बैठाया ठीक है J और M के बीच में साथ लोग है तो जो है Q के बीच में भी कितने होंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ और आप किसे बैठा लोगे इधर Q को बैठा लोगे एक तो यह आपका हो गया था ठीक है यह बन गया था कोई बात है दुबारा और लिखेंगे एक दो तीन के बाद कौन बैठेगा यह अभी हम बना नहीं पाएंगे और पी आपका राइट किनारे से थर्ड आएगा तो पी आपका कंफर्म है कि राइट किनारे से थर्ड आएगा और उसके तुरंत लेफ्ट में कौन आ जाएगा ओ होगा उसके बाद जितने लोग के और जेच के बाखे नहीं और कि बीच में यही चीज हम दोंक चेक कर रहे हैट यहीं चीज ऑन को जो कोOnce कि तो यहाँ तो आपका O है वो पी की तुरंट लेफ्ट में रहेगा और पी आपका राइट इन से थर्ड नमबर पे आएगा तो आप यहां से भी अप्रोच कर सकते हो कि मालो आपने माल लिया कि क्यों ही जो है वो आपका एकदम किनारे है यह आपने अजयों कर लिया तो एक दो तीन यहा पर नमबर पे था कि थार्ड नमबर पे था जिसे चेक करते हैं नमबर पे था मतलब एक दो तीन के बार यहां पे कौन आ जायगा की आजायगा अब देगे के और जे की बीच में कितने लोग आये 1 2 3 4 5 कोई δिक्कत नहीं है बीचों बीच यहां पे आप किसे बैठा दोगे एल को बैठा दोगी ऐसा भी तो आप अप्रोच कर सकते हैं और भी लोग किनारे हो सकते हैं तो बाकी चाहिए आपको देखनी पड़ेंगी जो बच्ची हुई लाइन है अगर बन गई तो यही सही है अदर्वाइस यह सही नहीं है जितने लोग जे और पी के बीच में क्या उ सब्सक्राइब से यही आए नंगे तो यह भी आप अप्रोच कर सकते हैं आपने supreme क्या आपक़को करने यह बाता है अग्ला इसके बाद चार है código और आपका जो डी है उसके दाईं तरफ चौथे नंबर पर ए है तो यह आपने डी बैठ आया डी के राइट में एक दो और तीन की गैपिंग के बार कौन बैठ जाएगा आपका ए बैठ जाएगा ठीक है अब question दो भागों में बटेगा अगली लाइन में इसलिए पहले ही बनाने जे एक दो तीन के बाद कौन आ जाएगा यहाँ पर कौन रहे का डी कैसे बटेगा माम दो पार्ट में लिखा है ए और जी की बीश में कितने लोग है पांच लोग है तो जी चीज एक राइट में भी हो सकती है एक दो तीन चार पांच के बाद यहाँ पे कौन बैठ सकता है जी बैठ सकता है आगे कह रहा है कि एफ सेट एट वन ओफ पोजिशन लेफ्ट व दी की लेफ्ट में ही होगा वन ओफ पोजिशन तुरंट लेफ नहीं बोला है एफ आपका पीचों पीच पड़ेगा यह कहाने जा सकता बस इतना पता है कि जितने लोग एफ की बीच में हो जबनालोगी वी कितने लोग नहीं कि लेकिन एक के लेफ्ट में एक लिँको सकते एक को बैठा इसमें भी देखिये दो यह बन गया और दोनों ही तब भाई तब तो wrong हो गया है ना क्योंकि इसमें भी f आपका d के left में नहीं है तो किस तरीके से यह बनाता है h बीचो बीच था अच्छा h बीचो बीच था d और a के यह मेरी गलती है भाई f नहीं बलकि कौन बीचो बीच था h बीचो बीच था तो इनकी वज़े से आपने जो जो बनाया है फिलाल को उसे हटाईए और फिर से लाइन को देखते है a और d के बीचो बीच कौन बैठेगा h तो यहाँ पर जगा किस की बनेगी h की बनेगी ठीक है h आ गया यहाँ पर उसके बाद चार लोग बैठे हैं a और e की बीच में अब यह बताओ जितने लोग a और e की बीच में है उतने ही लोग d और f के बीच में है अगर e और e की बीच में चार लोग है तो d और f के बीच में भी चार लोग है और बोला है कि f d के left में ही रहेगा तो d के left में एक दो तीन चार उ उसके बाद कौन आ चाहेगा a or e की भीच में भी चार्ड लोग आने चाहिए अध में भी जगा खाली ऊहर्ट कमें भी जगा खाली होई तो a or e का अभी हम बनाएंगे क्योंकि next right दोनों तरफ जगां क्या है खाली आगी की learning को पड़ेंगे कोई नहींगी बैट और वी तुरंद राइट है किसके सी के इसका मतलब एकदम राइट में है और उसके तुरंद लेफ्ट में कौन बैठेगा दो लोग है अब आपका बन जाएगा आपको याद है E को ऐसी जगह बैठाना है कि A और E की बीच में 4 लोग आएगे लेकिन अगर आपने E को याप की बैठाया तो A और E की बीच में 4 लोग नहीं आएगे अब जाके डिसाइड हुआ कि E आपका इढएगा Similarly, अगर आपने E को दो लोग की gapping के बाद इधर बैठाया HK तो A और E की बीच में 4 लोग नहीं हो पाएंगे लेकिन अगर आपने E को इधर बैठाया तो 1, 2, 3, 4 A और E की बीच में 4 लोग हो जाएंगे, बिल्कुल correct है F एकदम extreme left में है, मतलब F के बाद left में कोई और नहीं बैठेगा आपका देखे, G आचुका है और G आपका बोल रहा था कि G आपका C के left में 3rd है और आपको याद है C के बाद B होगा, B के बाद कोई नहीं होगा मतलब G के right में maximum कितने लोग हो सकते हैं? 4 लोग तो first वाले possibility wrong हो गई, इसमें G के right में बहुत सारे है, second वाले सही हो गई G के right में second दो लोग की जगह के बाद हम C को बैटाएंगे और C के बाद किसे बैटाएंगे, B को बैटाएंगे तो ये question पिछले question की comparison में कम possibilities वाला था इसका clear email आप यहां पे check कर सकते हैं और इसे मिला सकते हैं, question number 6 के बाद, question number 7 देखेगा a certain number of people are sitting in a state line facing south direction, सबकर सब कहां देख रहे हैं, सब लोग south में देख रहे हैं W से fifth to the left of U, आपने कहीं पर U को बैठाया, क्योंकि ये नीचे देख रहा है तो U के left में पांचवी number पे W है, तो बीच में कितने लोग होते हैं, 4 लोग, 1, 2, 3, 4 और 4 की gapping के बाद कौन है, W, इसमें भी बनाईए, ये U है, U के left में 1, 2, 3, 4, 4 लोग की gapping के बाद कौन है, W केवल दो लोग है W और X की बीच में, अब देख लिया, W और X की बीच में दो लोग हैं, लेकिन याद रखिएगा कि X किसी एक किनारे से कौन से number पे आएगा, second number पे आएगा, अगर आपने ये सोच रहा कि W और X की बीच में दो लोग है, तो हम X को यहां भी बैठा सकते, क्योंकि अगर X को आपने यहां बैठाया, तो X ना तो दाएं से second आपाएगा, ना तो बाएं से second आपाएगा, उसे किसी एक किनारे से second रहना जरूरी है, तो आपको X को इधर बैठाना पड़ेगा, और X को आप इस वाले किनारे से second बना सकते हो, एक लोग को रखें, similarly इस से left में तो कोई जाएगा नहीं, right में देखेगा, एक, दो, तीन, चार, पांच के बाद, यहां पे किसे बैठाये, V को, S is 8 to the right of V, V के दाएं आटवे नंबर पे S है, तो बीच में साथ लोग, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ लोग के बाद, आपको कौन आ जाएंगे, तो S और U के बीच में कितने लोग है, देखे, 1, 2, 3, 4, 5, तो S और T के बीच में भी कितने लोग रहेंगे, 5, S के इस तरफ U है, तो उस तरफ T हो जाएगा, तो 1, 2, 3, 4, 5 के बाद, यहां पे कौन आजाएगा, T आजाएगा, केवल दो लोग है, T के राइट मे उधर केवल कितने लोग जाएंगे दो लोग जाएंगे तो यह पूरा बहुत ही ईजी सा क्वेशन था इसमें तो दो पॉस्बिल्टी की जरूरत भी नहीं पड़ी और आपका अर्रेंजमेंट बनके तयार हो गया मुश्कल से देड़ मिनट का क्वेशन है उससे जाधा टाइ तो आप क्या करिए एक बार आप जी को हके लाइट में बना दीजे धर नमबर पे और यहां सी है नथर भी बैटे गा और बीच में पांच लोग होंगे क्योंकि बीच अब नमबर पे है और च के बारे में कह रहे है कि सी सेकेंड टो दे लेफ्ट है किसके एक सी खुद एक के बाइन तरफ कौन से नंबर पर है दूसरा मतलब बीच में कितने लोग एक लोग यह सारी चीजे अभी में डाइग्राम में अटैच नहीं कर पाएंगे आगे की लाइन पढ़नी पड़ेगी जी एंड इमेडियेट ने आगे देखेंगे आगे राइट में और पर ऊ एला पर टाहसे नंबर पर एफ मतलब बीच में तीफ है दो में पर एक दो तीन बहें उसके बाद कौन F इसमें भी देखिए 1, 2, 3 और उसके बाद कौन आ जाएगा आपका F आ जाएगा आगे की लाइन क्या कह रही है कि some person between H and A, H और A के बीच में जितने लोग बैटे हैं वो A कम है उन लोगों से जितने लोग B और C के बीच में बैटे हैं गीठा आपने देखा था कि B और C के बीच में की लोग पांच लो अगर B और C बीचिमें नहीं यह लहोंकि एक तो मतनब चार लोग बैटेंगे किसके बीच में ह और A की बीच में तो इसके लिए esse left guy और एंश खे लेकिन इसके पहले होवारी एक चीज और क्लियर हो गई है क्या एक लाइन थी जहां पर कहाता कि G और E दोनों ही नेवर होंगे किसके D के तो मैंने आपसे कहाता कि G और E की बीच में D आएगा तो अब आप यह देखें कि G की राइट में नहीं हो पाएगा यह चीज होगी G के लेफ्ट में इधर G बैठा है तो इधर E बैठेगा और बीचों बीच कौन D ठीक है इस वाले में देखें अगर H के तुरंट लेफ्ट में आई है ठीक है तो इसमें तो देखें G के राइट में जगा नहीं है G के लेफ्ट में बीचों बीच कौन आ जाएगा D और यहां प पांच लोग ते और भी आपका सी के लेफ्ट में था इसमें भी बनेगा यही चीज यह ए अब क्या एक लेफ्ट में सेकेंड नंबर पर आप सी को बैठा पाओगे नहीं बैठा पाओगे मतलब यह वाली पॉस्बिल्टी क्या होगी रॉंग होगे यह वाली सही है चले आगे इसी को बढ़ाते हैं आगे की लाइन्स देखते हैं आपसे बोला था कि I sit immediate left of H और person sit to the left of I जितने लोग I के left में बैठते हैं वो दो गुना है I के left में कितने लोग है जरा देखिए एक दो तीन चार पांच छे चे पांच 11 और 12 फिल हाल कितने लोग है 12 और भी लोग हो सकते हैं ठीक है confirm नहीं है कि 12 ही लोग होंगे तो यह twice है कितने लोगों का of the person between B and D from the left in तो left in से B और E बैठे हैं B और E के बीच में जितने लोग बैठे उसका twice है यह बोल रहा है क्या देखो B और E के बीच में बैठे कितने लोग हैं तो यह अलग मेनिंग निकालता है तो B और E के बीच में 5, 1,6 और 1,7 होगा तो अगर B और E के बीच में 7 लोग हैं तो I के left में जो लो में जगा नहीं है आप देख लेज़ेगा दो लोग और बैठा होगे इस इसाप से ठीक है तो आई के लेफ्ट में हो गए दो गुने लोग किसके दो गुने लोग जितने लोग बी और एक बीच में बैठते हैं फिलाल तो यही मीनिंग इस लाइन की निकल रही है ए आपका कि इसे एक किनारे से सेकेंड नंबर पर किदर से राइट एंड से है तो यहां पर आपकाका बनके टैयार है और इसे आप इस image से match कर लीजे, ठीक है, तो ये हम इसको clean कर रहे हैं, यहाँ पर आप देख लीजे, match कर लीजे, अगर आपका भी diagram यही बना है, तो ये बिलकुल correct है, question number 9 देखिए, question number 9 तक हम करवाएंगे, question number 10 आपको करके, question का answer comment section में देना है, इसमें जितने लोग बैटे हैं, सबके सब south देख रहे हैं, तीन लोग बैटे हैं, किसके बीच में, D और E की बीच में, and B जो है, वो third to the right होगा, किसके E के, अच्छा सब लोग south देख रहे हैं, बहुत easy है भाई, सब बहुत आसान है, जितने भी question दे सब आसान है, अगर आप आपने E को यहां बैटाया, यहां पे आपने E को बैटाया, E के right में third number पे B है, मतलब बीच में कितने लोग आएंगे, दो लोग आएंगे, अब D और E के बीच में कितने लोग हैं, तीन लोग हैं, तो D और E के बीच में तीन लोग हैं, तो वो चीज E के right में भी हो सकती है, D इधर भी हो सकता है और वही सेम चीज इधर भी तो हो सकती एक, दो, तीन के बाद यहाँ पे कौन बैट जाए D और इधर E के बाद दो लोग के बाद कौन आ रहाता B ठीक है ये भी हो सकता है Number of persons sit between D and F is equal to the number of persons sit between D and C जितने लोग D और F के बीच में उतने लोग D और C के बीच में common कौन आया? D मतलब D बीचो बीच रहेगा एक तरफ C रहेगा और एक तरफ F रहेगा विस सेम number of persons Only three persons sit to the left of C C के लेफ्ट में केवल तीन लोग है बेटा ये लोग साउथ देख रहे है और C के लेफ्ट में केवल तीन लोग है मतलब इस line के जो बाया किना रहा है उदर से तीसरे number पे ही कौन आ जाएगा आपका C आ जाएगा ठीक है? B से second to the left of F ये जो आपका B है F के लेफ्ट में second है अगर B F के लेफ्ट में second है यहाँ पे F को बैठाना पड़ेगा और इस वाले में जगा बनानी पड़ेगी और यहाँ पे F को बैठाना पड़ेगा तो B के लेफ्ट में कौन से number पे हो जाएगा? second केवल 6 लोग बैटें किसके बीच में C और A की बीच में आपने अभी अभी देखा कि C के लेफ्ट में जगा खाली नहीं क्योंकि C के लेफ्ट में केवल 2 लोग है तो अगर 6 लोग C और A की बीच में बैटें तो A आपका इधर बैठेगा ठीक है? केवल 2 लोग बैटें किसके बीच में? F और G की बीच में अच्छा, अगर 2 लोग बैटें तो यह चीज F के लेफ्ट में भी हो सकती है फिलाल और F के राइट में भी हो सकती है साइड में लिख लिचे कि F और G की बीच में कितने लोग है? दो लोग है G sits second from the extreme in G आपका किसी किनारे से कौन से number पे आएगा? इतनी सारी चीज़े आपको बता दिया है और अब आपको चेक करना पड़ेगा एक second C के लेफ्ट में कितने लोग है? तीन लोग है अब आप क्या करोगे? आप possibilities चेक करोगे आपको यह देखना है कि जितने लोग आप D और C के बीच में बैठाओगे उतने लोग D और F के बीच में बैठाओगे और C और A के बीच में 6 की गैपिंग भी आनी चाहिए ठीक है? और D के right side में आप C को नहीं बैठा सकते क्योंकि C आपका left किनारे से third number पे आना चाहिए तो आप ही बताइए आपके पास D और F पहले से बना है और D और F के बीच में gapping आप देखिए 1,2,3,4,5,6,7,8 की है तो D और C के बीच में भी gapping कितनी होगी? 1,2,3,4,5,6,7,8 की होगी यहाँ C बैठेगा C के left में केवल कितने लोग है? 3 लोग है C और A के बीच में 6 लोग है तो 1,2,3,4,5,6 यहाँ पे कौन आजाएगा? आपका A आजाएगा चीक है? और G आपका second है किसी किनारे से अब आप किस किनारे second बनाओगे? अगर आपका left से नहीं बन रहा है तो अच्छा और दो ही लोग बैठेगे किस के बीच में? F और G की बीच में? अगर F और G की बीच में दो ही लोग बैठाना है तो क्या G को आप बाएं किनारे से second बना पाओगे? नहीं, आपको G को दाएं किनारे से second बनाना पड़ेगा तो यहाँ से दाएं किनारे से G को second बनाने के लिए G के दाएं तरफ एक परसन को और बैठाईए और F और G की बीच में दो लोग को बैठाना है तो यहाँ पर दो सीट और बना दीचे यह चीज आप यहाँ ना बना पाते की बना पाते? देख लिएचे D और F की बीच में कोई नहीं है तो D और C की बीच में भी कोई नहीं होना चाहिए था लेकिन यहां पे कौन बैटा है, B, तो यह वाला आपका already wrong हो जाता, second वाली condition ही आपकी क्या है, सही है, और इसका clear image आप यहां पे देख सकते हैं, यह भी easy question था, तफ बिलकुल भी नहीं था, तो यह है question number 10, जिसको आपको arrange करना है, और आप कैसे answer करोगे, क्योंकि comment में आप diagram तो बना नहीं पाओगे, तब भी बहुत easy है, ठीके, आप ऐसे answer करिएगा, जैसे माल दीजे, आपने बनाया होता, और आपका यह diagram बनता, तो आप ऐसे लिखेगा, पहले 1% की gapping, उसके बाद G, फिर 2% की gapping, उसके बाद F, उसके बाद 1% की gapping, उसके बाद B, इस तरीके से लाइन से आप लिखे अपना answer दीजेगा, B के बाद 2% की gapping, उसके बाद E, फिर कितने लोग की gapping है, 3% की gapping, उसके बाद D, फिर 1% की gapping के बाद A, इस तरीके से answer आप करिएगा, comment section में, question number 10 का, ठीक है, तो आपको comment हम check करेंगे, और देखेंगे, किस ने सही answer किया है, question number 10 क बहुत जाधा time नहीं लगना चाहिए, यह जितने भी question आपने किये, यह आपके easy to moderate level ते, तफ कोई भी नहीं था, easy to moderate था, यह सब आपके RRB PO, pre, और RRB clerk pre, के level के questions है, एकदम तयार रहे हैं, इस तरह के question आपको मिलेंगे, और आपको इस तरह के other session चाहिए, तो आप comment section में बता सकने हैं, so thanks a lot for watching this video and अगर आपको video पर संद आया हो, then hit the like button, share this video as much as you can and yes comment your answer below, thanks a lot